तो आपका ड्राइविंग लाइसेंस नहीं बना है, ड्राइविंग लाइसेंस की पूरी प्रक्रिया क्या है? देखिए, पहले क्या होता था कि आपको आरटीओ ऑफिस के चक्कर लगाने होते थे, तब कई बार जाने के बाद आपका ड्राइविंग लाइसेंस बनता था, उसमें बहुत पैसा भी खर्च होता था। लेकिन अब आपको कहीं भी जाने की जरूरत नहीं है, अपने मोबाइल से ही इसको ऑनलाइन कर सकते हैं। उसके बाद जो टेस्ट होता है वो भी आप घर बैठे ही दे सकते हैं। साथ ही साथ एक हफ्ते से पंद्रह दिन के अंदर, एक हफ्ते से लेकर पंद्रह दिन के अंदर आप अपने लर्निंग लाइसेंस को डाउनलोड भी कर सकते हैं और उसके बाद एक महीने बाद पक्के लाइसेंस के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जो कि बहुत आसान, बहुत ईजी अब बना दिया गया है। आपको पूरी प्रक्रिया बताते हैं। मैंने तीन ड्राइविंग लाइसेंस बनवाए हुए हैं अलग-अलग लोगों के, उनकी जो मैंने प्रक्रिया पूरी है वो मैं आपको इस वीडियो में बताता हूँ। सबसे पहले आपको बताता हूँ कि हमें क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स की जरूरत पड़ने वाली है। देखिए, सबसे पहले इसमें देखिए आपको Aadhar Card, अपने सिग्नेचर और एक फोटो, ये डॉक्यूमेंट्स के तौर पे चाहिए होंगे। एक होता है डेट ऑफ बर्थ के लिए, उसमें आप अपना वोटर आईडी कार्ड या बर्थ सर्टिफिकेट या पासपोर्ट, ऐसी जो अलग चीजें हैं वो अन्य आप डॉक्यूमेंट्स इसमें जोड़ सकते हैं। बस इतने ही डॉक्यूमेंट्स चाहिए और इसमें कुछ भी नहीं चाहिए। इसमें आपका जो मोबाइल नंबर है बस वो Aadhar Card से लिंक होना चाहिए और आपका काम हो जाएगा। देखिए, इसकी प्रोसेस मैं आपको समझाता हूँ, इसमें क्या-क्या आपको करना होगा बिल्कुल एग्जैक्ट, क्योंकि मैंने तीन ड्राइविंग लाइसेंस बनाए हुए हैं और तीनों मेरे ड्राइविंग लाइसेंस जो है वो कंप्लीटली बन चुके हैं। देखिए, सबसे पहले इसकी जो प्रोसेस है वो मैं आपको बताता हूँ। इसमें आपको सबसे पहले ऑनलाइन अप्लाई करना होगा, जो कि आप अपने Aadhar Card की ओटीपी के जरिए कर लेते हैं। बहुत ईजी है, मैं आपको बताता हूँ कैसे। उसके बाद आप जब ऑनलाइन कंप्लीट कर लेंगे फिर आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने होंगे। जो अभी मैंने डॉक्यूमेंट्स बताए उनकी बस आपने मोबाइल से फोटो क्लिक करके और उनको अपलोड कर दिया जाता है अपने ही एप्लीकेशन फॉर्म में। वो भी प्रक्रिया कैसे होती है वो भी मैं आपको बताता हूँ। फोटो और सिग्नेचर के लिए एक अलग ऑप्शन है, वो भी आपको अपलोड करने होंगे। उसके बाद एक फीस पेमेंट काटा जाएगा, यानी कि फीस कटेगी आपकी। वो फीस आपको मैं बता दूं, देखिए अगर आप टू व्हीलर और फोर व्हीलर दोनों का करवाते हैं तो आपके लगभग लगभग तीन सौ रुपए के आसपास की फीस कटती है लर्निंग की, क्योंकि पहले बनता है लर्निंग और लर्निंग के लर्निंग लाइसेंस जब आपका बन जाएगा उसके एक महीने बाद से लेकर के और छह महीने के अंदर आप पक्के ड्राइविंग लाइसेंस के लिए अप्लाई कर सकते हैं। वो भी मैं पूरी समझाता हूं आपको एक एक करके। जब आपकी फीस इसमें कट जाए, जैसा कि मैंने बताया, फीस कटने के बाद फिर आपको एक स्लॉट बुक करना होगा, यानी कि एक डेट चूज करनी होगी कि आप जो लर्निंग लाइसेंस का जो टेस्ट है जो घर बैठे देना चाहते हैं वो किस डेट को आप देना चाहते हैं। तो आप अपने हिसाब से चूज कर लीजिएगा, उसमें डेट का ऑप्शन आता है। डेट आप जैसे ही चूज करेंगे उसी डेट में आपको ऑनलाइन कुछ लगभग 10 से 15 उसमें कुछ क्वेश्चंस आते हैं जो कि रोड सड़क नियम को लेकर के आते हैं। वो पहले उनकी एक पीडीएफ भी आती है, आप उसको पहले पढ़ लीजिएगा, उसी के क्वेश्चन आते हैं जो कि आप ईजी तरीके से उसमें पास कर सकते हैं। और जैसे ही आप टेस्ट कंप्लीट कर लेते हैं, सात दिन के अंदर अंदर आपका जो लर्निंग लाइसेंस है वो आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं। अब जैसे आपका लर्निंग लाइसेंस बन गया, अब उसको हमने डाउनलोड कर लिया। अब क्या होगा, डाउनलोड जब हम लर्निंग लाइसेंस कर लेंगे उसके एक महीने बाद, एक महीने तक आपको नहीं पक्के के लिए आप ऑनलाइन कर पाएंगे। एक महीने बाद फिर आप पक्का लाइसेंस जो होता है उसके लिए आवेदन करेंगे। एक महीने से लेकर छः महीने के बीच में आप कभी भी कर सकते हैं। छः महीने तक आपका लर्निंग लाइसेंस मान्य होगा। इसके बीच में आप पक्के लाइसेंस के लिए ऑनलाइन आवेदन करेंगे। उसमें क्या होगा, उसमें भी बड़ी छोटी सी प्रोसेस है, उसमें तो ज़्यादा कुछ करना ही नहीं है। उसमें तो दोबारा से बस ऑनलाइन अप्लाई करना है और उसमें जो आपकी फीस काटी जाएगी समथिंग पंद्रह सौ रुपये से कम ही वो होती है, लगभग बारह सौ रुपये के आसपास की वो फीस काटी जाएगी पक्की लाइसेंस के लिए। तो बारह सौ और पाँच सौ लगभग मान लो केवल सोलह सत्रह सौ रुपये ही आपके लगेंगे और इतने आपका जो पक्का लाइसेंस है वो बन के आपके घर पे आ जाएगा। हाँ, बस आपको जब आप पक्के लाइसेंस के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर देंगे उसमें भी आपको एक डेट स्लॉट बुक करना होगा। बस उस टेस्ट के लिए आपको सिर्फ एक बार आरटीओ ऑफिस विजिट करना होगा, उसके बाद आपको फिर नहीं जाना है, आपका जो लाइसेंस है वो घर पे आ जाएगा। अब आते हैं प्रक्रिया ऑनलाइन करने की। तो मैंने अलग-अलग क्रम बाय क्रम मैंने वीडियो बनाए हुए हैं, पहले से डले हुए हैं, जिनमें मैंने तीन लाइसेंस अप्लाई किए थे। वो वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक है, पूरा कंप्लीटली आप देखिएगा। पहले आपको ऑनलाइन आवेदन करना है, फिर आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं, फिर आपको फीस कटवानी है, उसके बाद आपको लर्निंग लाइसेंस का टेस्ट देना है, तो आपका लर्निंग लाइसेंस बन जाएगा। उसके बाद एक महीने बाद फिर आप पक्के लाइसेंस के लिए ऑनलाइन आवेदन करेंगे। मैं अगला वीडियो लाऊंगा जिसमें पूरी प्रोसेस एक ही वीडियो में बता दूंगा, उसके लिए कुछ समय लगेगा, आपको मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और अगर ये पूरी इन्फॉर्मेशन आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। Thank you so much.